आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अब साइबर अपराधियों के हाथ लग गया है। साइबर अपराधी Fraud GPT और Worm GPT जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स का इस्तेमाल करके आपराधिक गतिविधियों को बढ़ावा दे रहे हैं। साइबर अपराधियों के इस्तेमाल वाले artificial intelligence tool dark web पर तेजी से उभर रहे हैं और साइबर अपराधी डार्क वेब से इन टूल्स को खरीद भी रहे हैं। सर, ये स्कैम कैसे चल रहा है, सबसे पहले तो मैं यही समझना चाहूंगा।
तकनीक डार्क वेब में Fraud करने वाले लोगों के बहुत काम आ रही है और जिससे हम बराबर चर्चा में कहते रहे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस केवल एक संभावना ही नहीं, बड़ा बड़ी चुनौती भी है और वो चुनौती हमें बनती दिखाई दे रही है। डार्क वेब के ऊपर इस तरीके के के language generative model programs create हो चुके हैं जो आपके संवाद को, आपके मेल कम्युनिकेशन को हूबहू कॉपी कर सकते हैं। यानी जिस तौर तरीके में आप लिखते हैं, जैसी आप भाषा में लिखते हैं, उसे वैसे ही कॉपी कर लेते हैं। और अब डार्क वेब से, से इन, इन टूल्स का इस्तेमाल लोगों को फिशिंग मेल भेजने से, मैसेज भेज, भेजने में, सोशल नेटवर्क को कॉपी करने में इनमें इस्तेमाल किया जा रहा है। बहुत सारे सारे मामले अब निकल कर सामने आए जो बेहद खतरनाक हैं कि आपको लगता है आपका मेल पूरी तरह सुरक्षित है, लेकिन आपका भेजा हुआ मेल डार्क वेब में पहुंचता है और किसी दूसरे रेसिपिएंट को वैसा ही मेल आपकी तरफ से भेजा जा सकता है आपके मेल आईडी से और आपको पता भी नहीं चलेगा, या किसी दूसरे व्यक्ति का मेल लैंग्वेज जनरेटिव मॉडल के तहत कॉपी होकर आपके पास आ सकता है। जो मामले अब बढ़े इसको लेकर सरकार और एजेंसियां समझ नहीं पा रही कि इसे, इसे कैसे मैसेज किया, मैनेज किया जाए, क्योंकि हमारे मेल बॉक्स में जो सूचनाएं आती हैं हम तो यही जानते हैं कि वो सही व्यक्ति की तरफ से आ रही, अगर उसके बीच में एक AI का कंप्यूटर और रोबोट बैठा हुआ है जो किसी दूसरे की सूचना लेकर आ रहा है, समझना मुश्किल है। इससे चार बड़े तरीके के Fraud सामने आए। सबसे ज़्यादा इससे मेलवेयर का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, क्योंकि ऐसी मेल्स जब आपके मेल बॉक्स में लैंड करती हैं और आप उनको क्लिक करते हैं जानते हुए कि आपके किसी जानकार ने भेजी है, तो आप उस मेलवेयर को अपने कंप्यूटर में पहुंचा देते हैं और वो फिर उसके बाद मेलवेयर वो डेटा निकाल कर उस भेजने लगता है। इसके सारे बहुत सारी ज़रूरी फिशिंग हो रही है, बहुत सारा डेटा आपका निकाला जा रहा है जिसे आप समझ ही नहीं पाते क्योंकि आपको लगता है कि ये वास्तविक मेल है। और इसके अलावा अन फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज़ जो आ, आ, तमाम तरीके के सिस्टम्स हैं, उन सिस्टम्स में AI इस हैकर्स को मदद कर रहा है जिससे कि वो आपके कंप्यूटर या आपके मोबाइल से इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को लीक कर सके। और अभी तो हम केवल साइबर सिक्योरिटी के की चुनौतियों से जूझ रहे थे, तो यहाँ तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की इनसिक्योरिटी भी हमारे सामने आकर खड़ी हो गई है।
इस बीच वॉइस को लेकर भी, आपकी आवाज़ को लेकर, आपके बातचीत करने के तरीके को लेकर भी स्कैम तेजी से चल रहे हैं, ये बता रही हैं प्रियंका जी। प्रियंका जी, क्या है ये वॉइस स्पैम स्कैम कैसे हो रहे हैं?
आ, बिल्कुल, अभी अंशुमन जी बात कर रहे थे मेल्स की, लेकिन ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल एक कदम आगे वॉइस इनैक्टमेंट, और केवल वॉइस ही नहीं, आपके वीडियो के भी इनैक्टमेंट, जैसे कि आपके वीडियो को शुभम कोई देख करके आपकी आवाज आपके चेहरे को कॉपी कर लेगा, आपके आवाज को कॉपी कर लेगा और आपके किसी अपने को वो AI chatbot से फोन किया जाएगा, उन्हें विश्वास दिलाया जाएगा कि शुभम को कुछ पैसों की जरूरत है। तो ये केवल मेल तक सीमित नहीं है, ये केवल हमारे गैजेट्स में आकर के हमारे सिक्योरिटी से खिलवाड़ नहीं कर रहे, बल्कि कुछ और बनकर आपको फोन कर सकते हैं और आपको लगेगा कि आपके जानने वाला कोई दोस्त फोन कर रहा है, आपके परिवार का कोई सदस्य फोन कर रहा है।
फोन कर रहा है।
तो वॉइस और ऑडियो को भी फेक तरीके से इस्तेमाल करके इसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डीप फेक कहा जाता है। तो इससे मैं चाहूंगी लोग सावधान रहें, जागते रहें, क्योंकि Money9 यही कोशिश है कि इस तरह के Fraud से आपको कैसे बचना है बताएंगे। तो बहुत जल्द सुपर ऐप में हम इस पर एक पूरी स्टोरी लेकर आएंगे, जागते रहो में। सुपर ऐप को डाउनलोड कीजिए Money9 के, ताकि आप समझे कि इससे कैसे बचना है।
चलिए, तो प्रियंका जी ने यह भी बता दिया कि क्या हो रहा है और यह भी बता दिया आप बच कैसे सकते हैं। सुपर ऐप डाउनलोड कीजिए, जागते रहो, देखते रहिए। सर, लेकिन एक बड़ी चीज ये है कि ये सब कुछ रुक क्यों नहीं रहा है? देखिए, सरकार ने क्या क्या किया, दो तीन चीजें तो मुझे याद आती हैं। ट्राई से कहा कि आप नंबर बंद कर दीजिए, कंपनियों से ये कहा कि आप अपने यहाँ सिक्योरिटी के सॉफ्टवेयर्स लगाइए। इतना सब कुछ करने के बाद चीन की कंपनियों पर छापे मारेगी, नहीं तुम डेटा चुरा रहे हो, बाहर निकलो, इसके बाद भी ये सब रुक क्यों नहीं रहा?
हाँ, इसलिए नहीं रुक रहा है शुभम कि सरकार की कोशिशें बैलगाड़ी युग में हैं और Fraud करने वाले क्रिप्टो एज में हैं, तो दोनों के बीच में जो जनरेशन, चार पांच जनरेशन का गैप है। सरकार तो अभी ये कह रही है कि कॉल्स ना आए आपके पास, फ़ोन से आपके पास मार्केटिंग के कॉल ना आए, उसी पर भारत के टेलीकॉम ऑपरेटर्स पूरी तरह तैयार नहीं हो पा रहे हैं। इसको कोशिश होते हुए छः महीने बीत गया, पर आपके पास आने वाली हर तीसरी कॉल मार्केटिंग कॉल ही होती है, अभी भी आ रही जो प्राइवेट नंबर से आ रही, तो वो नहीं रोक पा रहे। साइबर सिक्योरिटी को लेकर भारत में कानून बनाने की व्यवस्था भी शुरू हुई है। देश की पूरी का पूरा विजिलेंस तंत्र साइबर सिक्योरिटी में ट्रेंड ही नहीं। आप किसी भी थाने में, किसी भी चौकी में जाकर साइबर एक्सपर्ट से या साइबर सिक्योरिटी के मुकदमे दर्ज कराने की कोशिश करिए, शिकायत करने की कोशिश करिए, आपको एहसास हो जाएगा कि नेटवर्क की जो भारत का सुरक्षा तंत्र है वो कितना तैयार है। लेकिन यहाँ से और ज़्यादा हाई प्रोफाइल अपराध शुरू हो गए हैं, जिसमें आप ये जान ही नहीं सकते हैं कि आपके कंप्यूटर सिस्टम में कहाँ से कौन व्यक्ति आ रहा है। तो फिलहाल सरकार इसमें कितना इसे रोक पाएगी कि नहीं, ज़्यादा ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने लेवल पर इतना सतर्क रहें, हम बहुत उत्सुकता के साथ, बहुत दिलचस्पी के साथ उन सारे संवादों का जवाब शायद ना दें जिनकी ज़रूरत नहीं है। कुछ ठहरें, थोड़ी देर सोचें, क्योंकि ये पूरी प्रक्रिया आपके साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग के साथ Fraud में चलती है। आपने अगर कहीं कोई वेरिफिकेशन कोड हासिल किया है, हो सकता है उसके तत्काल बाद हैकर एक दूसरा वेरिफिकेशन कोड आपको भेज दे। पहला वाला वास्तविक हो सकता है, दूसरा वाला नकली हो सकता है, और दूसरा और उसी कुछ सेकंड में आप उस वेरिफिकेशन कोड में कोड के चपेट में आ जाएंगे।
नकली हो सकते हैं।
तो बहुत बेहद सतर्क रह के इस डिजिटल स्पेस में बात करने की जरूरत है। सरकार की तरफ से कानून तो बन रहा है डेटा प्रोटेक्शन का, लेकिन वो कितना प्राइवेसी प्रोटेक्ट करेगा ये हमें देखना होगा।
चलिए।